Hello everyone, this is KD Sharma and you are watching your YouTube channel the R S campus, जहां पे आज हम Noun and number की क्लास 19 पढ़ेंगे और उसमें अपना रूल नंबर 15 चल रहा है, जिसमें हम कुछ विदेशी शब्दों के यूज सीख रहे हैं, उनका किस प्रकार सिंगुलर में यूज करना है, किस प्रकार प्लूरल में यूज करना है। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं वो कौन-कौन से शब्द हैं जिनका हमको यूज करना है सिंगुलर और प्लूरल में, उनका क्या मीनिंग होता है। देखिए, तो यूज ऑफ सेनेटोरियम, सेनेटोरियम का मतलब क्या होता है? हेल्दी पैलेस, स्वास्थ्यवर्धक स्थान, जहां लोग जाते हैं और स्थान पे जाने से ही ठीक हो जाते हैं, उसे सेनेटोरियम बोला जाता है। इसका प्लूरल क्या होगा? सेनेटोरिया हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए अब देखते हैं अगला शब्द अपना है फेनोमेनन। फेनोमेनन का मतलब होता है इंसिडेंट, कोई घटना। इसका प्लूरल होगा फेनोमिना, फेनोमिना इसका प्लूरल हो जाएगा। इसी प्रकार आगे देखिए थेसिस, थेसिस का मतलब होता है अनुसंधानपूर्ण लेख, इसका प्लूरल हो जाएगा थेसेज। इसके बाद में अगला अपना है रेडियस, जिसके बारे में आपने सुना होगा, इसको बोलते हैं त्रिज्या, लेकिन बहुत सारी त्रिज्याओं की बात हो तो इसे बोलते हैं रेडी। ठीक है, इसके बाद में है ओसिस। ओसिस का मतलब होता है green land of Rajasthan, Rajasthan की हरी भरी भूमि, तो इसका प्लूरल क्या होगा? ओसेज हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद में अगला है टर्मिनस। टर्मिनस का मतलब होता है अंत, किसी जगह का अंत, किसी स्थान का अंत, किसी पथ का अंत, इस प्रकार के अंत के लिए इसका यूज किया जाता है। इसका प्लूरल होता है टर्मिनी। ठीक है, इसके बाद में हाइपोथेसिस, यह आपने बहुत बार सुना होगा, अनकंडीशनल सेंटेंस आते हैं अपने English grammar में, मतलब जिनमें केवल कल्पनाएं की जाती है, ऐसे सेंटेंस आते हैं। आगे हम उनके बारे में बात भी करेंगे। तो यह हाइपोथेसिस का मतलब क्या हो गया? उपकल्पना, और इसका प्लूरल क्या हो जाएगा? हाइपोथेसेज। हाइपोथेसेज इसका प्लूरल हो जाएगा। तो चलिए अब हम इन्हें कुछ एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं ताकि एग्जाम में क्वेश्चन सॉल्व करने में आसानी हो। तो चलिए अब एग्जाम्पल्स की ओर बढ़ते हैं। तो सबसे पहला अपना एग्जाम्पल है there are many sanatoria in the Rajasthan, कि राजस्थान में बहुत सारे स्वास्थ्यवर्धक पैलेस हैं। यहाँ पे आर है और मैनी नामक दो शब्द बता रहे हैं कि इसके बाद आने वाला शब्द कैसा होगा, प्लूरल होगा, और अपना सेनेटोरिया प्लूरल ही है। तो अपना फर्स्ट सेंटेंस is correct, ये सेंटेंस अपना सही है। वेयर सिक पीपल, जहां बीमार लोग गोज जाते हैं फॉर ट्रीटमेंट। तो यहाँ पे देखो गोज ये सिंगुलर फॉर्म है, यहाँ पे ये प्लूरल वर्ब आ रही है। मैनी सेनेटोरिया, बहुत सारे सेनेटोरिया मतलब प्लूरल Noun है, तो आगे जाके वर्ब कैसी आएगी, प्लूरल वर्ब आनी चाहिए। यहाँ पे गोज ना कर क्या आएगा, गो आएगा, तो ई एस नहीं लगेगा। ठीक है, चलिए अब अगला सेंटेंस देखते हैं। There are many beautiful phenomenons of nature. प्रकृति में कई सुंदर घटनाएं हैं, लेकिन यहाँ जब अपन ध्यान देंगे फेनोमेनाज, ये आपको स्क्रीन पे भी दिखाई दे रहे होंगे जो सेंटेंस लिखे हुए हैं वहाँ आप देख सकते हैं। फेनोमेनन्स होता है, ये गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे क्या आना चाहिए, फेनोमेनन होना चाहिए, या तो अगर सिंगुलर की बात हो रही है तो यहाँ देखो मैनी ब्यूटीफुल बता रहा है, मतलब प्लूरल की बात हो रही है, तो यहाँ आएगा फेनोमिना, ये अपना गलत हो जाएगा, इसकी जगह क्या आना चाहिए, फेनोमिना आना चाहिए। चलिए अगला सेंटेंस देखते हैं। Several theses were presented but none were good. कई अनुसंधानपूर्ण लेख प्रस्तुत किए गए, प्रेजेंट किए गए, बट नन वर गुड, लेकिन कोई भी सटीक या ठीक नहीं था। तो यहाँ ध्यान देना थेसेज में क्या गलती है कि ये थेसेज तो है, इसके बाद में ई एस और जोड़ दिया जो नहीं आना चाहिए, क्योंकि थेसेज अपने आप में ही एक प्लूरल वर्ड है। तो चलिए अब अगला देखते हैं। All the radius of a circle are equal. यहाँ देखो आर प्लूरल वर्ब है, तो प्लूरल वर्ब से पहले आने वाला जो Noun होगा वो प्लूरल होगा कि नहीं होगा, ठीक है। तो रेडियस क्या है अपनी, सिंगुलर है। रेडियस क्या है, सिंगुलर Noun है, जबकि अपना प्लूरल क्या होना चाहिए, रेडी। वृत्त की सभी त्रिज्याएं बराबर होती है, तो सभी त्रिज्याएं रेडी लिखेंगे यहाँ पे, रेडियस अपना गलत हो जाएगा। तो चलिए अब अगला देखते हैं। There are many oases, many आया है इसलिए ओसेज हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि ओसेज अपना प्लूरल है और इससे पहले प्लूरल बनाने के लिए मैनी शब्द दिखा रहा है जो कई ओसेज की बात कर रहा है, कई हरी भरी भूमियों की बात कर रहा है। इन ए डेजर्ट, डेजर्ट में वेयर जहाँ ट्रेवलर्स can take shelter, जहाँ पथिक या यात्री आराम करते हैं। तो इसका मतलब अपना ये सेंटेंस सही है। तो चलिए अब टर्मिनस और हाइपोथेसिस से रिलेटेड एग्जाम्पल भी देख लेते हैं। तो चलिए अब अगले एग्जाम्पल देखते हैं, लेकिन अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए।
और दूसरा कारण ये है कि आपको यहाँ एक एक चीज़ बताई जा रही है, ग्रामर से रिलेटेड एक एक चीज़ एक्सप्लेन की जा रही है। इसलिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए अब एग्जाम्पल्स को देखते हैं। तो सबसे पहला अपना है the terminus of this town, इस कस्बे का अंत, आर वेरी ब्यूटीफुल, इस कस्बे का अंत। तो देखो एक कस्बे की बात हो रही है कि this town, ठीक है, लेकिन यहाँ पे आर आ गया, ये गलत है क्योंकि Noun अगर प्लूरल हो तब अपन वर्ब प्लूरल का यूज करेंगे, लेकिन अपना Noun क्या है, सिंगुलर, तो वर्ब भी कैसी आनी चाहिए, सिंगुलर। तो आर की जगह क्या आएगा, इज का यूज होगा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। There are several hypothesis in every man's life, प्रत्येक मानव के जीवन में बहुत सारी उपकल्पनाएं होती हैं, कई प्रकार की उपकल्पनाएं होती है। तो देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, ठीक है, और इससे पहले इस शब्द को देखिए, सेवरल का मतलब होता है कई और हाइपोथेसिस का मतलब होता है उपकल्पना, लेकिन ये प्लूरल है तो इसके बाद में जो शब्द आएगा वो भी अपना प्लूरल होगा, क्योंकि यहाँ पे एक कल्पना की बात ना होकर प्रत्येक मानव के जीवन में बहुत सारी उपकल्पनाओं की बात हो रही है। तो हाइपोथेसिस की जगह क्या आएगा, हाइपोथीसेज आएगा, एस ई एस हो जाएगा, I S गलत हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार इसको सही कर देंगे। इस प्रकार की कॉमन एरर आपको पूछी जा सकती है, ठीक है। तो इस प्रकार से अपनी क्लास कंप्लीट होती है। फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ कुछ नया लेकर, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।